Hello dear student, आप सभी का हमारे YouTube channel पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए अब हम करेंगे क्या, हम टेलीग्राम ग्रुप पे तो लाइव अपना क्विज करते ही हैं, डेली लाइव क्विज होता है, अ, शाम को सात बजे होता है और सुबह में दस बजे होता है। तो अभी तक हम टेलीग्राम पे ही लाइव क्लास करते थे, आपके डाउट को सॉल्व करते थे, वहाँ पे जो डाउट आप पूछते थे उसको हम ले लेते थे। तो अब से हम करेंगे क्या, अ, जितने भी क्वेश्चन होते हैं, लगभग हमारा तीस जो क्वेश्चन है, तीसों क्वेश्चन को मैं यूट्यूब पे सॉल्व कराऊंगा। आप सबको लिंक दिया जाएगा, आप इस शेड्यूल क्लास में आओगे और यहाँ पे वीडियो भी देखोगे और लाइव कमेंट सेक्शन में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा। लाइव अगर डेली आप ज्वाइन करते हो तो उसका भी रिप्लाई करोगे। तो ये देखिए, ये जो वीडियो होने वाला है यूट्यूब पे, अब हम मैं डेली लेके आऊँगा। अ, शाम को सात पंद्रह सात बीस से आपको मिलेगा क्लासेस। और ये MSc एंट्रेंस के लिए, CPET के लिए, Assistant professor के लिए, उड़ीसा SSB, OPSC सब के लिए कारगर रहेगा। तो चलिए अपना शुरू करते हैं क्लास। आप सब ज्वाइन हो गए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, ओके। तो क्रूसीफेरी फैमिली में पूछ रहा है कि फ्रूट कौन सा होता है। तो क्रूसीफेरी फैमिली जो होता है सुपीरियर ओवरी होता है, बाई कार्पेलरी ओवरी से वहां पे सिलिकुआ फ्रूट डेवलप होता है। आपको पता ही है यहाँ पे क्या होता है, सिलिकुआ फ्रूट होता है। एक फ्रूट आपसे पूछा जाता है कि सिलिकुला कहाँ पे होता है, तो आपको मैं बता दूं सिलिकुला भी इसी में होता है क्रूसीफेरी में, लेकिन ये होता है आइब्रिस अमारा, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं कैंडी टफ्ट। ये सिलिकुला फ्रूट क्या होता है, देखो सिलिकुआ आप सरसों का फ्रूट देखो लंबा लंबा रहता है, लेकिन सिलिकुला में क्या होता है, इसका चौड़ाई ज्यादा होता है, लंबाई कम होता है, समझ गए ना। ये सिलिकुला होता है, इब्रिस अमारा या कैंडी टफ्ट में मिलता है। एक ही देखो रेनेनकुलेसी में हो गया, रोज में मिलता है, बेरी टमाटर ये सब। बेरी फ्रूट का मतलब है जहाँ पे बहुत सा ज्यादा सीड है। फॉलिकल आप जानते होंगे कैलोट्रॉपिस में मिलता है, कैलोट्रॉपिस ये सब में फॉलिकल आपका होता है, ठीक। अगला क्वेश्चन है क्यूनिन जो ड्रग है वो कहाँ से निकाला जाता है। तो क्यूनिन ड्रग जो है भैया आपको पता होगा, ये सिनकोना एक प्लांट होता है, सिनकोना प्लांट होता है, यहाँ से निकाला जाता है। और इसके बार्क से, किससे जी, बार्क से क्या निकाला जाता है, बार्क से एक ड्रग निकाला जाता है जिसे क्यूनिन बोलते हैं। और ये मलेरिया के, के रोकथाम में कारगर होता है, मलेरिया के रोकथाम में, ठीक है। और ये किस फैमिली से बिलोंग करता है, रूबिएसी से बिलोंग करता है। तो रूबिएसी से एक और प्लांट आपसे पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट, याद कर लेना, ये जो कॉफी होता है, कॉफी प्लांट, कॉफिया अरेबिका, यहीं से बिलोंग करता है। एक मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, चलिए बताइए कि आर्टीमिसिन जो होता है ड्रग, आर्टीमिसिन, आर्टीमिसिन ड्रग, ठीक है, ये किस प्लांट से निकाला जाता है और इस ड्रग का क्या काम है, ये क्या करता है, बता सकते हैं?
रूटेसी फैमिली देखो नींबू का फैमिली है, रोजेसी आप जानते हो। अगला क्वेश्चन है वो स्पीसीज जो एक पार्टिकुलर एरिया, मतलब यही एरिया है, इस, इसके अंदर ही पाया जाएगा, इसके बाहर नहीं। जैसे आप जानते होंगे ऑस्ट्रेलिया जो एक महाद्वीप है, वहां पे कंगारू अंगारू होते हैं, तो सिर्फ ऑस्ट्रेलिया मिलते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया में जो कंगारू है उसे, उसे क्या बोलेंगे? इंडेमिक स्पीसीज बोलेंगे। क्या बोलेंगे? ऐसा स्पीसीज जो किसी पार्टिकुलर एरिया में ही पाया जाए, that is the endemic species. Got it. Rare species जिसका नंबर बहुत कम हो गया हो, की स्टोन स्पीसीज जिसका नंबर कम हो, क्या हो भैया? नंबर कम हो, नंबर क्या हो? डिस्प्रपोर्शनेट इन मैनर हो, मतलब नंबर कम हो लेकिन उसका कम्युनिटी के ऊपर, उसका इकोसिस्टम के ऊपर लार्ज इंपैक्ट हो, की स्टोन स्पीसीज वो होता है। इंडेंजर्ड स्पीसीज वो स्पीसीज होते हैं जिनको अगर आप प्रोटेक्शन मेजर नहीं प्रोवाइड कर रहे हो तो वो नियर फ्यूचर में खत्म हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि इसमें से कौन सा फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन नहीं है? तो देखो बेसे का हो गया, ठीक है, थोर्न का हो गया, एंगलर एंड प्रेंटल, ये सब का फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है। एपीडी कैंडोल ने टैक्सोनॉमी टर्म और उनके बारे में बताया था, इन्होंने क्लासिफिकेशन के बारे में नहीं बताया था। आप एक क्वेश्चन हमको बताना कि वो कौन सा क्लासिफिकेशन है जिसको हम नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन बता बोलते हैं, नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन बता सकते हो आप? एक और क्वेश्चन पूछता हूं आपसे, वो कौन सा क्लासिफिकेशन है जिसमें जो टेक्सोनॉमिस्ट थे उन्होंने लिग्नोसी, लिग्नोसी एंड हर्बेसी टर्म दिया, हर्बेसी टर्म दिया। एक और आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, ये आपको बताना है कि न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी को डेवलप किसने किया, न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी को। बिल्कुल सही, कमेंट सेक्शन में बताते जाइए आप सब। हम्म, चलो अगले क्वेश्चन चलते हैं। देखो ना क्या होता है, पॉलिनेशन के बारे में आप पढ़े होंगे। Pollination is a transfer of pollen from anther to the stigma, ठीक है, जहां पे वो वाटर के ऑब्जर्व करके पॉलन ट्यूब जनरेट होता है, अंदर जाता है। तो देखो ये पॉलन ट्यूब जो बनता है, तो पॉलन ट्यूब आपके एम्ब्रियो सैक के अंदर कई विधि के द्वारा घुस सकता है, एंटर कर सकता है। तो पोरोगेमी क्या होता है, जो माइक्रोपाइल के द्वारा होता है, जहां से एक्चुअली में जाना चाहिए वहां से जाता है, तो that was the porogamy. Chalazogamy क्या होता है, चलेजल वाले एंड से अगर पॉलन ट्यूब एंट्री कर रहा है तो दैट इज द चलेजोगेमी, और ये आपका कैजुराइना में मिलता है, कैजुराइना में मिलता है। और मीजोगेमी, जब पॉलन ट्यूब क्या हो, इंटेगुमेंट के थ्रू जाए तो उसे मीजोगेमी कहेंगे, और यही होगा आपका राइट आंसर। सिनगेमी तो क्या होता है, जो पॉलन ग्रेन आता है वो एक सेल के साथ फर्टिलाइज होता है, तो सिनगेमी, सिनगेमी का मतलब होता है फर्टिलाइजेशन, फ्यूज होना सिनगेमी का मतलब ना। अगला क्वेश्चन है, इंडोस्पर्म कहाँ पे डेवलप, इंडोस्पर्म कहाँ पे डेवलप नहीं होता? तो इंडोस्पर्म के बारे में आप जानते हैं पॉइंट कि भैया ये डेवलपिंग एम्ब्रियो को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, ये एंजियोस्पर्म में ट्रिप्लॉयड होता है। और जिम्नो की बात करें तो ये हैप्लॉयड होता है, क्योंकि जिम्नो में क्या होता है, ये डायरेक्ट मेगा स्पोर से डेवलप हो जाता है ना। और एक प्लांट है आपको बता दूं, वहां पे टू एन पाया जाता है। टू एन कहाँ पे होता है, ओइनोथेरा में, एंडोस्पर्म ओइनोथेरा में होता है। और नाइन एन कहाँ पे एंडोस्पर्म होता है, ये होता है फ्रिटिलेरिया के अंदर, ठीक, फ्रिटिलेरिया के अंदर। तो इंडोस्पर्म का डेवलपमेंट पूछा है कहाँ पे एब्सेंट होता है, तो आर्किडेसी हो गया, पोडोस्टेमेसी हो गया, एक और है ट्रैपेसी, ट्रैपेसी ट्रैपा सिंघाड़ा जानते हैं ना, तो ये तीन फैमिली है जहाँ पे इंडोस्पर्म का डेवलपमेंट एब्सेंट होता है। तो यहाँ पे तो दो दिया है तो यही आंसर होगा। बातें समझ में आ रही है ना? देखो क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त ये बिल्कुल ध्यान दो कि आपको सिर्फ आंसर नहीं निकालना है कि आंसर निकाल लिए, मतलब अगर इंडोस्पर्म से क्वेश्चन आ गया तो आप ऑल अबाउट द एंडोस्पर्म के बारे में समझो कि इंडोस्पर्म आखिरकार होता क्या है, सेलुलर इंडोस्पर्म क्या है, फ्री न्यूक्लियर इंडोस्पर्म क्या है, ठीक है, रूमिनेट इंडोस्पर्म कौन सा है, मोज़ेक इंडोस्पर्म कौन सा है, तो सारा चीज ऑल अबाउट। अगर एक पॉइंट मिल गया तो सारा उसको रिकॉल करो, तो काहे नहीं होगा तैयारी आपका। हम्म, तैयारी में लाइक कर रहे हो, अगर आगे आपका एग्जाम है ओपीएससी के लिए, उड़ीसा एसएसबी के लिए, तो हमारा कोर्स भी है, आप ज्वाइन कर सकते हो कोर्स को, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। Monosporic embryo sac with eight nuclei. तो जब आप एम्ब्रियो सैक पढ़ते हो तो वहां पे मोनोस्पोरिक पढ़ते हो, बाइस्पोरिक पढ़ते हो, टेट्रास्पोरिक पढ़ते हो। तो मोनोस्पोरिक जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं, नॉर्मल एम्ब्रियो सैक, जो सेवन सेल्ड होता है, सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएट जिसको बोलते हैं ना, सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएट जिसको बोलते हैं, वो हमारा पॉलीगोनम टाइप का होता है। एडोक्सा जो है ये टेट्रास्पोरिक है, एलियम जो है बाइस्पोरिक है, और फ्रिटिलेरिया भी ये टेट्रास्पोरिक है। तो ऐसे करके आप जब चीजों को एक बार पढ़ लिए हो, जब क्वेश्चन लगाओगे, मान लो हमको अभी याद नहीं आ रहा है फ्रिटिलेरिया टेट्रास्पोरिक है, कितना न्यूक्लियस है, तो उसको आप अगर भूल रहे हो तो अपने नोट्स में जाके देखो, जिस किताब से पढ़ते हो, कहीं पे कोर्स ज्वाइन किया है तो वहां पे आप देखो, समझ रहे हो कि नहीं। चलो इस देखो सीरीज जो हम अभी लाए हैं पहला सीरीज है, और इस सीरीज का मतलब ये नहीं कि सिर्फ हमको एमसीक्यू सॉल्व कराना है और चले जाना है, हमको आपको सारी चीजें बताते चलना है कि क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, क्या चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है, कैसे चीजें पढ़ना है। और ये सेशन अगर आप फॉलो करते हो टोटली, जितना चीजें बताया जा रहा है उतना करते हो तो आपको कोई रोक नहीं सकता है। तो अब देखो इंडियन रबर, तो इंडियन रबर होता है फाइकस इलास्टिका से मिलता है। तो आप जैसे, अ, बहुत सारे अलग-अलग टाइप के रब-, रबर होते हैं, मैनी हॉट ये सब करके है ना, तो वो सब भी साथ में पढ़ लो। ये फाइकस इलास्टिका जो कि यूफोरबिएसी का मेंबर है, आप जानते हैं। सैफ्रॉन, अब देखो सैफ्रॉन आ गया ना, तो आप देखो ना सैफ्रॉन कहाँ से मिलता है। सैफ्रॉन को हम क्या बोलते हैं, केसर बोलते हैं। अरे वो एड नहीं देखते हो, हर हर कण में है केसर का स्वाद, ऐसे क्या होता है? अरे जुबा केसरी वाला एड आता है ना, देखते हो कि नहीं? तो केसर जो होता है आपका स्टिग्मा प्लस स्टाइल से मिलता है, ड्राइड स्टिग्मा और स्टाइल होते हैं। केसर का सबसे महँगा जो है आपका यही मिलता है केसर, बहुत मेहनत लगती है। तो अब इससे देखो ये किस फैमिली से बिलोंग करता है केसर, इरिडेसी फैमिली से बिलोंग करता है। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? इसका साइंटिफिक नेम होता है क्रोकस सैटिवस। ठीक, तो ये सारा आपको याद करना पड़ेगा। अब रागी कहाँ से मिलता है? तो रागी जो होता है इसको हम, अ, फिंग, अ, फिंगर मिलेट बोलते हैं रागी को ना। आप कमेंट सेक्शन में बताना पर्ल मिलेट किसे बोलते हैं। रागी को फिंगर मिलेट बोलते हैं। और रागी इज द इल्यूसिन कोरकना, बहुत जगह पूछा जाता है। अभी लास्ट ईयर सीयूईटी में सीएसआईआर तक ये क्वेश्चन आया है, अभी जो अभी सीएसआईआर 2023 में हुआ लास्ट दिसंबर का, वहां पे ये क्वेश्चन आया है। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम। अ, अगला क्वेश्चन है कि क्लोरोफ्लोरो कार्बन जो होता है ये इस, अ, स्ट्रेटोस्फीयर में राइज होता है और ये क्या करता है? तो ये क्लोरोफ्लोरो कार्बन जो होता है, जैसे आपके घर पे एसी फ्रिज ये सब है और एरोप्लेन जेट ये सब है, तो आपका यहाँ से रिलीज होता है और स्ट्रेटोस्फीयर में ये पहुंच के क्या करता है ना, क्लोरीन मॉलिक्यूल को रिलीज करता है और वो क्लोरीन मॉलिक्यूल आपके ओजोन से रिएक्ट करके क्या करता है, उसको डिस्ट्रॉय करता है, थिनिंग करता है। तो ये डी वाला ऑप्शन सही होगा। आप ये बात याद रखना कि ओजोन जो गैस होती है वो आपके स्ट्रेटोस्फीयर में मिलती है, ठीक है, और ये सूरज से आने वाली यूवी लाइट से हमें प्रोटेक्ट करती है, ताकि अगर यही ओजोन लेयर थिन हो गई तो क्या होगा भैया, कैंसर वैंसर का खतरा ज्यादा बढ़ जाता है। तो ओजोन लो-, ओजोन जो हमारी ओजोन लेयर है या हम जिसको बोले स्ट्रेटोस्फीयर है, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक प्रोटोकॉल भी दिया गया। तो उस प्रोटोकॉल का नाम आप बता सकते हैं क्या? थोड़ा सोचो, मैं बताता हूँ क्या था। क्योटो प्रोटोकॉल? नहीं नहीं, क्योटो नहीं था ना, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन किया गया ताकि ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस को, अ, उसको रिलीज होने से रोका जाए। और क्योटो किसके लिए था आपको पता है? क्योटो प्रोटोकॉल, हाँ बिल्कुल सही है, ग्रीन हाउस गैस इमिशन को रोकने के लिए। ठीक, तो चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। फाइबर ऑफ फ्लैक्स, अलसी बोलते हैं, हेम्प कहाँ से निकलते हैं? तो ये सब हम बता दें तो ये सब निकलते हैं, इसको हम लेप्टोम बोलते हैं, लेप्टोम फाइबर, लेप्टोम, या इसको हम बोलते हैं बास्ट फाइबर। क्या हो गया? हम्म, इसको क्या बोलते हैं? बास्ट फाइबर बोलते हैं, जो कि आपका कहाँ से निकलता है? फ्लोएम से निकलता है। एक मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताता हूँ जो कॉटन फाइबर होता है, ये ब-, पहले आप बताइए कॉटन बिलोंग कहाँ से करता है? हाँ बिल्कुल सही बात है, कॉटन बिलोंग करता है मालवेसी से। गासुपियम हर्सुटम नाम होता है, और यहाँ के जो सीड के एपिडर्मल हेयर होते हैं ना, वहां से फाइबर निकलता है, यही मैं बताना चाहता था।
अगला क्वेश्चन है कि डीएनए का जो स्ट्रक्चर था उसको किस विधि के द्वारा, अ, कंफर्म किया गया था। तो देखो ना, अ, डीएनए के स्ट्रक्चर के बारे में बात कर रहा है ना, यहाँ से इस पॉइंट को आप ऐसे हाईलाइट करो, मतलब ऐसे हाईलाइट करने की जरूरत नहीं है, आप सोचो कि डीएनए के स्ट्रक्चर के बारे में पूछ रहे हैं। तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि डीएनए का स्ट्रक्चर उन्नीस सौ तिरपन में वाटसन एंड क्रिक ने दिया था, वाटसन क्रिक, ठीक, इन्होंने दिया था, जिसके लिए इनको उन्नीस सौ बासठ में नोबेल प्राइज मिला, ठीक। और इन्होंने एक टेक्निक यूज किया जो कि डेवलप किया गया था ब्रैक्स के द्वारा, ब्रैक्स नाम था उनका, और उस टेक्निक का नाम था एक्सरे डिफ्रैक्शन टेक्निक। और इसके यूज से इन्होंने बताया कि डीएनए ऐसे होता है, एडेनिन के साथ थाइमिन होता है जिसके बीच में डबल बॉन्ड होता है, बेस पेयर के बीच की डिस्टेंस इतना होता है, समझ गए ना। स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री का क्या काम है, अगर आपके पास कोई भी कंपाउंड है, थोड़ा सा कोई भी ऐसे केमिकल्स है जिसका अमाउंट बहुत कम है, तो उसको आप पता लगा सकते हो कि कौन सा वो है, समझ गए ना। चलो आगे चलते हैं। हिमेटोजाइलिन एक, एक आपका बताऊँ तो हिमेटोजाइलिन क्या है, स्टैन है जो कहाँ से निकलता है, जो मोस्टली आपका न्यूक्लियस कहें या हम यूँ कहें क्रोमोसोम को स्टैन करने के लिए काम आता है ना हिमेटोजाइलिन से, या आप कह सकते हो डीएनए को, डीएनए से क्रोमोसोम वाला ज्यादा सही ना। तो यह कहाँ से निकाला जाता है, हिमेटोजाइलन कंपनिकम होता है फैबेसी फैमिली का। बस आप हिमेटोजाइलॉन, हिमेटोजाइलम हार्टवुड से निकाला जाता है ना, लीफ से निकाला जाता है। ये फैमिली मालवेसी नहीं होता है, लीफ से नहीं, ये हार्टवुड से निकाला जाता है, फैबेसी फैमिली का ये हिमेटोजाइलन होता है ना। अगला क्वेश्चन है हमारा, बार बॉडी क्या होता है। जैसे आप जानते हो कि जैसे अगर फीमेल है तो उसके अंदर एक्स एक्स होता है क्रोमोसोम, मेल होता है तो एक्स वाई होता है। तो फीमेल के अंदर जो काम करता है एक ही एक्स क्रोमोसोम काम करता है, एक ही एक्स क्रोमोसोम क्या होता है, इनएक्टिव फॉर्म में होता है। तो इसके केस में नॉर्मल जो फीमेल रहे वहां पे अगर आपको बार बॉडी का नंबर पूछे तो एक हो गया। अगर मैं आपसे कहूं कि ये आपको दिया गया है, एक इंसान के अंदर ऐसा है, हाइपोथेटिकल है, आपसे मैं पूछूं यहाँ पे बार बॉडी कितना है तो कितना बताओगे आप? कहोगे एक एक्स को छोड़ दोगे और तीन को बताओगे कि भैया यहाँ पे तीन बार बॉडी है, ठीक। मतलब कहीं पे कितना भी एक्स क्रोमोसोम दिखे एक को निकाल दो और सारे क्या रहेंगे, इनएक्टिव फॉर्म में बार बॉडी रहेंगे। तो inactive X chromosome in female रहेगा ना, ये वाला सही रहेगा। समझ रहे हो बात को कि नहीं? लायन कॉन्सेप्ट, लयन ने बताया था इसके बारे में। हम्म, आगे चलें। Which of the following is water soluble vitamin. अब कहोगे क्या भैया आप ये क्वेश्चन लेके आओगे, आएगा क्या एग्जाम में, क्या सच में आएगा ये? अरे भाई देखो आए या ना आए, लेकिन आपको पता तो होनी चाहिए ना कि कौन फैट सॉल्युबल विटामिन है, कौन वाटर सॉल्युबल विटामिन है। तो फैट के लिए हम बोलते हैं एडेक।
एडेक बोलते हैं। A A vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K, ये फैट सॉल्युबल हो गया। अब ये पूछ रहा है वाटर सॉल्युबल, निकाल दो, मतलब ए ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो आंसर क्या हो गया, ये हो गया। और ये वाटर सॉल्युबल कौन होता है, vitamin B and vitamin B C होता है। समझ गए कि नहीं? देखो आप कहोगे कि सर आप जो बता रहे हैं विटामिन के बारे में, हमको नहीं लगता कि हमारे एग्जाम में कभी आएगा। मैं मानता हूं कि नहीं आएगा एग्जाम में, हो सकता है ना आए, लेकिन ये सब क्वेश्चन तो सेट का क्वेश्चन है, आ भी गया तो क्या, तो ये सब याद होना चाहिए। अब विटामिन ए का नाम क्या होता है, रेटिनॉल होता है। डी का क्या नाम होता है, कैल्सीफेरॉल, ये सब होता है, ठीक है, टोकोफेरॉल, फाइनोक्विनोन, ये सब नाम याद रहना चाहिए, बेसिक है ना, इसलिए मैं बता रहा हूँ। अब देखो कभी कभी अभी बरसात का मौसम आ रहा है धीरे धीरे ना, पानी भी बरस रहा है आजकल हमारे यूपी में। आपके यहाँ हो रहा है क्या बरसात? बरसात हो रहा है? <laughs> बच के रहो, ठंड बढ़ने वाली है। तो बरसात के दिनों में दरवाजा जो होता है ना जाम हो जाता है, बंद नहीं होता। क्यों होता है? क्योंकि उसका इम्बाइबेशन हो जाता है, वो स्वेल अप हो जाता है। आप कहोगे सर पहले वाटर तो एब्जॉर्ब होगा तभी तो इम्बाइबेशन होगा। मैं मानता हूं कि प्राइमरी फेज जो प्राइमरी फंक्शन मतलब पहला काम होगा कि वाटर पहले डिफ्यूज होगा, एब्जॉर्ब होगा, फिर स्वेल कराएगा। आप ए के बारे में सोच सकते हो, लेकिन आपको मोस्ट करेक्ट चूज करना है तो इम्बाइबेशन होगा। एक बात बताओ, जैसे क्वेश्चन पूछता है कि एक टीचर था, बहुत बढ़िया था, उसने क्या किया, एक एक बॉटल में सरसों के बीज भरे, फिर उसमें बीज एकदम मुंह तक भर के उसमें पानी डाल दिया, तो वो ना एक बारह घंटे के बाद वो सरसों की बॉटल फूट गई, तो वहां पे कौन सा फिनोमेना काम क्या करता है? तो आपको बताना पड़ेगा हाँ सर वहां पे इम्बाइबेशन काम करता है। अच्छा ये बताओ, एक मैंने बर्तन लिया, बर्तन में जैसे सुबह सुबह मैं रात को क्या किया, इसमें किशमिश भिगो दिया, किशमिश नहीं जानते, रेजिन, रेजिन, तो वो किशमिश फूल जा रहा है, तो यहाँ पे कौन सा फिनोमेना काम कर रहा है? जैसे मान लो अ, आप एयर फ्रेशनर के बारे में सुने होंगे, तो आपने अपने रूम में एयर फ्रेशनर छिड़क दिया या अगरबत्ती सुलगा दिया, तो अगरबत्ती की खुशबू जो पूरे रूम में फैल रही है, वहां पे कौन सा फिनोमेना काम कर रहा है? अरे बताओ यार, डिफ्यूजन काम कर रहा है, डिफ्यूजन काम कर रहा है। ये सब बेसिक है ना, आना चाहिए ना आपको। हाँ हाँ पता रे आपको आ रहा है, इनको मैं बोल रहा हूँ, इस महाशय को। ऊपर मत देखो, मोबाइल पे देखो, मोबाइल पे। चलो आगे चलते हैं। तो साइटोक्रोम देखो, साइटोक्रोम के बारे में तो कुछ चीजें जान लो। ये इलेक्ट्रॉन कैरियर होते हैं जो आपके रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस में टेक पार्ट लेते हैं। डिस्कवरी किया गया था इसका मैकमोहन के द्वारा, ठीक है। Cytochrome, most of the cytochrome is made up of the iron, but cytochrome oxidase के बारे में अगर स्पेशली पूछे तो वहां पे कॉपर होता है। समझ गया ना? नहीं समझ में आता है? <laughs> Which are the following statement are associated with the process of photorespiration in plant? Guarantee के साथ लिख के रख लो, छप रहा है एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन। अब जैसे photo respiration is a wasteful process of photosynthesis, जहाँ पे कुछ सी थ्री प्लांट जो होते हैं, जब हमारे एटमॉस्फेयर में हाई टेम्परेचर हो जाए, सी ओ टू का कंसंट्रेशन कम हो जाए और ओ टू का कंसंट्रेशन बढ़ जाए, तो हमारा प्यारा जो रुबिस्को होता है ये क्या करता है, ये सी ओ टू से ना बाइंड करके कहता है हम ऑक्सीजन को बाइंड करेंगे और हम वेस्टफुल प्रोसेस चलाएंगे तीन सेल ऑर्गेनेल की मदद से। That cell organelle was the chloroplast, peroxisome and mitochondria. तो वहां पे कैसे ग्लाइसिन सेरीन बन रहा है, ग्लाइकोलेट कहाँ पे हो रहा है, ये सारा चीज। हम्म, अब क-, कोई कोई कहता है कि फोटो रेस्पिरेशन का प्रक्रिया किस सेल ऑर्गेनेल में कंप्लीट, कंप्लीट होता है, तो वो भैया पेरोक्सिसोम होगा। देखो क्योंकि जो most of the photo respiration के अच्छे वाले एंजाइम वो पेरोक्सिसोम में है। माइटोकॉन्ड्रिया तो बस इतना करता है कि भैया वो ग्लाइसिन को सेरीन में बदल के फिर से रीट्रांसपोर्ट करता है, तो पेरोक्सिसोम में कह सकते हैं कि आप कंप्लीट होता है ना, ऐसे करके। तो फोटो रेस्पिरेशन सी थ्री में लेता है, सही है, पी सही है। Photo respiration takes place C four में नहीं होता है ना, ये नहीं होगा। Photo respiration takes place in both, नहीं, सी फोर में नहीं होता ना। ग्लाइकोलेट इज ऑक्सीडाइज तो ग्लाइकोलेट इन द पेरोक्सिसोम, हाँ ये भी सही होगा, तो पी एंड एस सही होगा। ठीक, आगे चले तो फोटो रेस्पिरेशन अच्छे से पढ़ लेना, डीकर एंड टीवो ने कैसे खोजा, कौन कौन से सेल ऑर्गेनेल, तीनों बताया ना मैं। ये ग्लाइसिन और सेरीन का ट्रांसपोर्ट पढ़ लेना, किस सेल ऑर्गेनेल में अमोनिया निकल रहा है, किस सेल ऑर्गेनेल में हाइड्रोजन पेरोक्साइड बन रहा है। अरे बात को मानो, पढ़ लेना भाई, इतना क्यों, और पढ़े भी हो एक बार रिवाइज कर लेना, मैं बता रहा हूं तो करोगे कि नहीं। हम्म, ठीक, आगे चलते हैं कि कह रहा है भैया मैक्सिमम कार्बोहाइड्रेट कौन सा प्लांट बनाएगा, थोड़ा और स्क्रॉल करते हैं। ठीक, तो मैक्सिमम कार्बोहाइड्रेट जो रहेगा, मैक्सिमम फोटोसिंथेटिक यील्ड के बारे में बोल रहा है, तो वो सी फोर प्लांट्स को करेगा। तो इन देखो यहाँ दो ऑप्शन है, दो ऑप्शन यहाँ, आपको चूज करना है कि कौन इसमें से सी फोर प्लांट है। तो sugar cane is the C four plant जिसका फोटोसिंथेटिक यील्ड ज्यादा होगा ना, तो यही सही होगा ना। अगला क्वेश्चन है कि भैया आप चाहते हैं सीड को अपने खेत में लगाने से पहले क्या करना चाहते हैं, आप उसको कोल्ड ट्रीटमेंट दे रहे हो, सीड को कोल्ड ट्रीटमेंट दे रहे हो ताकि वो क्या हो, उसका अर्ली फ्लावरिंग हो, मतलब उसका वेजिटेटिव फेज से वो जल्दी से रिप्रोडक्टिव फेज के अंदर चला जाए, तो उसको कहोगे वर्नलाइजेशन। कुछ चीजें मैं क्लियर करा देता हूँ, जैसे स्ट्रैटिफिकेशन, स्ट्रैटिफिकेशन, ठीक, देखो इसका इकोलॉजी में मतलब अलग होता है। इकोलॉजी में तो जानते हो ना, जो कम्युनिटी होता है वहां पे vertical distribution of the plant community, मतलब नहीं समझ में आ रहा है। अरे जैसे नीचे देखोगे ना सॉइल के, सॉइल के सतह पे, तो वहां पे ग्रास रहेंगे, फिर झाड़ियां रहेंगी, बड़ी झाड़ियां, फिर छोटे पेड़, बड़े बड़े पेड़, तो ऐसे एक एक लेयर पे रहते हैं ना, तो that was the stratification in the ecosystem. But अगर हम बात करें प्लांट फिजियोलॉजी के केस में, प्लांट हार्मोन के केस में, तो stratification is also the cold treatment of seed, cold treatment आप सीड किस लिए, देखो vernalization is also a cold treatment and stratification is also a cold treatment, but vernalization हम इसलिए करवाते हैं ताकि उसका अर्ली फ्लावरिंग हो सके। स्ट्रैटिफिकेशन जो होता है कोल्ड ट्रीटमेंट, ये हम अर्ली जर्मिनेशन के लिए कराते हैं, मतलब आसानी से अच्छे से जर्मिनेट। अगर हम सीड जर्मिनेशन के लिए कोल्ड ट्रीटमेंट करें दैट इज द स्ट्रैटिफिकेशन। अगर हम जल्दी से चाहते हैं कि हमारा वेजिटेटिव से रिप्रोडक्टिव में जाए और फ्लावरिंग अच्छे से हो, तो दैट इज द वर्नलाइजेशन। अब कहोगे सर ठीक है समझ गए, ये बताइए स्कैरिफिकेशन क्या है? तो कुछ होते हैं आर्थोडॉक्स टाइप के सीड। अब कहोगे ये क्या टर्म है हमको समझ, अरे आर्थोडॉक्स मतलब घंगोश टाइप के सीड, मतलब ऐसे सीड जो जर्मिनेट ही नहीं होना चाहते, कहते हमको नहीं जर्मिनेट होना है, ठीक है, हमको ये सब नहीं करना। आर्थोडॉक्स मतलब जो जर्मिनेट नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि उन सीड के ऊपर है हार्ड सीड कोट, तो उनको आप मैकेनिकल मीन से चक्कू उक्कू लेके या रगड़ वगड़ दे रहे हो बोरे के ऊपर, उसका हार्ड सीड कोट रिमूव हो जा रहा है, तो उसको जर्मिनेट होने में आसानी मिलेगा। अगला क्वेश्चन है भैया, movement of pollen tube toward the micropyle of ovule. तो देखो ना क्या होता है, एम्ब्रियो सैक के अंदर यहाँ पे ना, अ, एग होता है, तो एग के पास क्या होते हैं, ये फिलीफॉर्म ऑपरेटर्स होते हैं, और इसके अंदर भी आर्बोरूटर होता है, आर्बोरूटर हम बोलते हैं। तो फिलीफॉर्म ऑपरेटर्स को सिग्नल भेजते हैं आर्बोरेटर के थ्रू पॉलन ट्यूब के, क्योंकि भैया देखो हमारा एग यहाँ पे है, तुमको यहाँ तक आना है। तो क्या होता है, उसी केमिकल को सेंस करके यहाँ पे देखो क्या होता है, स्टिग्मा स्टिग्मा होती है यहाँ से, तो पॉलन यहाँ पे लैंड करता है, अपना पॉलन ट्यूब को ऐसे माइक्रोपाइल, पॉलन ट्यूब को माइक्रोपाइल से होते हुए यहाँ पे लेके आता है। तो ये क्या करता है, पूरा पॉलन ग्रेन मूव होके नहीं हो रहा है, पॉलन ट्यूब सिर्फ आ रहा है, तो उसको कहेंगे कीमोट्रॉपिज्म। अगर कोई एंथ्रोजॉइड रहे, एंथ्रोजॉइड पूरा पूरा ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा के केस में मैलिक एसिड या शुगर को सेंस करके पूरा टेरिडोफाइटा तैर तैर के जा रहा है, मतलब स्विमिंग करके जा रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे, कीमोटैक्सिस बोलेंगे। तो यही चीज है। टैक्सिस का मतलब सुन लो, टैक्सिस और ट्रॉपिज्म का मतलब सुन लो, जैसे कि जैसे मान लो हमारे यहाँ पे ना, जैसे हमारे यहाँ पे मतलब मुझे पढ़ाते पढ़ाते लग गई भूख, तो मेरे यहाँ अलमारी पे बिस्कुट रखा है, बस मैंने अपना हाथ बढ़ा के उस बिस्कुट को लेके खा लिया, तो क्या है वो ट्रॉपिक मूवमेंट है, मतलब मैं नहीं जा रहा हूँ, सिर्फ मेरा हाथ जा रहा है। और क्या है आपका ये ट्रॉपिक मूवमेंट हुआ, मेरा हाथ जो जा रहा है। लेकिन जैसे मुझे प-, प्यास लग गई, अब मुझे खुद उठ के जाना है, नल से पानी चलाना है, लेके आना है, तो मैं पूरा पूरा मूव कर रहा हूँ, तो टैक्सिस मूवमेंट हो गया। कॉन्सेप्ट समझ पा रहे हो ना। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से देखना है कि कौन-कौन से एंजाइम है भैया जो आपका केल्विन साइकिल में यूज होता है। थोड़ा सा देखो, मैं समझता हूँ कि हो सकता है आपको टफ लगे, लेकिन मैं बताता हूँ कैसे। देखो आप यहाँ पे एंजाइम देखो सिंपली, देखो एल्डोलेज, एल्डोलेज कहाँ पे आता है, ये तो ग्लाइकोलिसिस में आता है। जब फ्रक्टोज वन सिक्स बाइफॉस्फेट को क्लीव करना होता है तो ये तो होगा नहीं। और फिर देखो ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट, अ, डिहाइड्रोजन, ये भी, और फास्फोफ्रक्टोकाइनेज, ये भी आपका उसी में आ जाएगा। और यहाँ पे ग्लिसरॉल काइनेज, सेरिन सिंथेसिस, ये सब होगा नहीं। तो पहला ही वजह देखो यही आपके सीडोहेप्टोलोज हो गए, राइबोकाइनेज हो गई, ये केल्विन साइकिल में आता है। तो ए वाला एलिमिनेशन मेथड लगा के भी कर सकते हो, समझे कि नहीं। अगला क्वेश्चन चलो, तो biomass turnover time ratio between biomass and productivity of an ecosystem which have the forest had the highest biomass turnover time. तो मतलब सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी इसमें से किसका होगा, सबसे ज्यादा खाना कहाँ पे रहेगा, यही पूछ रहे हैं। तो आप सुने हो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, और ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट को हम ट्रॉपिकल वेट फॉरेस्ट भी बोलते हैं ना। क्यों होता है भैया ट्रॉपिकल वेस्ट फॉरेस्ट या रेन फॉरेस्ट का प्रोडक्टिविटी ज्यादा? क्योंकि वो इक्वेटर पर रेंज होती है, एकदम बीच में धरती के, एकदम जहाँ पे क्या होता है भैया, हाई टेम्परेचर होता है, हाई टेम्परेचर होता है, हाई रेनफॉल होता है, ठीक, और सूरज की सीधी किरण पड़ती है तो फोटोसिंथेसिस भी ज्यादा होता है। समझ पा रहे हो बात को? आगे चलते हैं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। Population of individual of species having genetically fixed variation. देखो ध्यान से देखो, यही तो टर्म है जो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में हेल्प करेगा। मतलब समझ लो कि एक पेरेंट्स है, मतलब एक पेरेंट्स है, इनके क्या हुए, दो बच्चे हुए, ठीक है, दो, देखो इधर सही से बनाता हूँ भाई, नहीं तो आप बना के आ रहा हूँ। देखो ये दो पैर, एक, एक पेरेंट्स है, इनके क्या हुए, दो बच्चे हुए। तो एक बच्चा चला गया अंडमान और एक बच्चा चला गया ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया वाला गोरा हो गया, अंडमान वाला काला रहा। लेकिन क्या हुआ ना कि जो काला रहा ना, वो इंडिया आने के बाद वहाँ काला बनाने वाला जो जीन था डोमिनेंट वाला ज्यादा एक्सप्रेस कर दिया, वो इंडिया आने के बाद भी काला रह जा रहा है। मतलब वो जेनेटिकली एडॉप्ट कर ले रहा है कि भैया हमको ऐसे ही रहना है, तो वो इको टाइप होगा। अब इकोफिन ये समझो कि मतलब सेम कंडीशन रहेगा, लेकिन क्या रहेगा कि भैया वो वापस अगर वहाँ पे उस हैबिटेट पे आएँगे तो फिर इन्वायरमेंट की वजह से वो फिर भी फिर से गोरे हो जाएँगे। मतलब देखो इकोफिन क्या होगा ना, ये जेनेटिकली फिक्स नहीं होते हैं। मतलब दो अलग-अलग बच्चों को दो अलग-अलग एरिया में भेज दोगे तो वो अपना वहाँ के हैबिटेट, वहाँ के इन्वायरमेंट की वजह से अपने आप को चेंज तो कर लेंगे, लेकिन ये क्या होता है, रिवर्सिबल चीजें होती है। मतलब उसको फिर से उसके नेटिव इन्वायरमेंट में लाओगे तो वो फिर से जैसे पहले थे वैसे हो जाएँगे। लेकिन ये इको टाइप का होता है ना कि ये जेनेटिकली अपने आप को फिक्स कर लेता है। मतलब किसी को जैसे क्या करोगे ना, ऐसे समझो एग्जाम्पल, जैसे मान लो बहुत लोग होते हैं ना, लड़के लोग जॉब करने जाते हैं बहुत दूर दूर तक, तो वहाँ पे जाते हैं तो माहौल ऐसे रहता है, तो एडॉप्ट कर लेते हैं। ऐसे मुंबई मुंबई गए तो मारवाड़ी बोलने लगते हैं ऐसे करके, वो फिर घर आके भी वैसे बोलने लगते हैं। मतलब वो इको टाइप होते हैं और एग्रेसिव होते हैं, ठीक है, और बाहर जाके बहुत अलग अलग चीजें सीख लेते हैं, तो वो इको टाइप कहलाएँगे। लेकिन जैसे और कुछ लोग होते हैं, जैसे बाहर गए रहे, वहाँ से आए तो अपने घर वापस आ रहे हैं, तो वो उनमें कोई बदलाव नजर ही नहीं आ रहा है, तो वो इकोफिन रहेंगे। इकोफिन को इकेड ही बोलते हैं। और की स्टोन स्पीसीज क्या होते हैं भैया, हमने बताया था ना, जो किसी कम्युनिटी के स्ट्रक्चर को डिसाइड करे, मतलब जो जिनका नंबर कम हो, जिनका नंबर कम हो लेकिन कम्युनिटी के ऊपर लार्ज इंपैक्ट हो, की स्टोन स्पीसीज इंडेमिक जो पार्टिकुलर एरिया में पाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल, देख लो।
अ, इस, अ, स्ट्रॉन्शियम से होता है ब्रोन, बोन कैंसर, बोन कैंसर एस आर नाइन्टी करके नाइन्टी फाइव इससे होता है। मरकरी से होता है आपका मिनीमाटा डिजीज, जिसको हम बच्चे में क्या होता है उनका हाथ पैर मछली के पंख की तरह, फिन की तरह हो जाता है। लेड से होता है आपका, लेड से हम कर सकते हैं एनीमिया हो सकता है लेड से, हम्म, और कैडमियम से इटाई इटाई होता है। तो ये चीज ए वाला मैच कर जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है फूड चैन के बारे में, तो कौन किसको खाएगा यही मिलाना है। ये ए मिलाया हो आप, ग्रासहोपर को, ग्रासहोपर को ग्रीन प्लांट खाएँगे, नहीं होगा। ग्रासहोपर को ग्रीन प्लांट खाएँगे, नहीं होगा। ग्रीन प्लांट को ग्रासहोपर खाएगा, ग्रासहोपर को फ्रॉग खाएगा, लेकिन फ्रॉग को पिकाक नहीं खाएगा, फ्रॉग को स्नेक खाएगा। तो ये वाला सही है। अगला क्वेश्चन है the following bio fertiliser is not a nitrogen source. तो राइजोबियम जो लेग्यूम प्लांट रहते हैं वहां पे करेगा काम। एजोला जो रहता है आपका, एजोला धान की फसल में भी नाइट्रोजन को फिक्स कर सकेगा, एजोस्पाइरिलम भी करेगा। लेकिन स्यूडोमोनास जो होता है डी नाइट्रिफिकेशन होता है, मतलब ये नाइट्रोजन को फ्री करता है, तो ये नहीं होगा, तो यही राइट आंसर होगा ना। अगला क्वेश्चन है एबनॉर्मल मेल जो एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम, तो मेल पहले बना लो एक, ठीक, जैसे एक मेल बना लो ये, फिर एक एक्स्ट्रा है तो एक्स एक्स वाई है, तो इसे हम क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम बोलते हैं ना। टर्नर क्या होता है, पैंतालीस प्लस एक्स जीरो, मतलब यहाँ पे मोनोसोमी हो जाता है। क्लाइनफेल्टर ट्राइसोमी है। ये डाउन सिंड्रोम क्या होता है, ट्वेंटी वन क्रोमोसोम पे एक गुणसूत्र बढ़ जाते हैं, एक क्रोमोसोम बढ़ जाता है। पटाऊ क्या होता है भैया, पटाऊ जो होता है थर्टीन क्रोमोसोम पे ट्राइसोमी होता है। और क्राई डू चैट सिंड्रोम क्या होता है, फाइव क्रोमोसोम का साठ और डिलीट हो जाता है। चलो एडवर्ड सिंड्रोम बताओ कमेंट सेक्शन में। देखो यही चीज है ना, अब जैसे बहुत लोग डिजीज उजीज जेनेटिक्स में पढ़ते हैं, जो मैं बता रहा हूँ इतना ही चीजें पूछा जाता है। देखो बस यही चीज है, कहोगे सर आप तो ऐसे करें कि आपको तो सब आता है सर, ऐसा आप दिखा रहे हो। अरे नहीं भाई, सब नहीं आता है, हम आपको ये बता रहे हैं कि क्या क्या चीजें पढ़ना होता है। आप ले लोगे भैया पियर्सन का बुक, नहीं तो बीडी सिंह का जेनेटिक्स आता है शायद ना, लेके ना वही लेके पढ़ते रहते हो, कैसे होगा। चलो बढ़िया, अ, लगा हो कमेंट, लाइव कमेंट तो किए ही हो, नीचे कमेंट आएगा जो वहां पे भी कमेंट करके जाना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू फॉर वॉचिंग।